अस्सलाम अलेकुम वेलकम बैक टुमा योट्यूब चैनल आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लेविकल को अपर लिम्स की बॉन्स को वन बाइवां हम पढ़ेंगे लेकिन आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लेविकल बॉन्स को क्लेविकल बॉन्स जो होती है हम अब हमारे पास clavicle bonds की दो extremities होती हैं, दो उभार होते हैं, एक होता है sternal extremity, एक होता है, क्रोमेल extremity, इसके लिएवा यहाँ पे टुबर्कल भी होता है, cornoid tubercle, अभी इसको one by one हम सबको अच्छे से पढ़ेंगे, तो clavicle bond जिसको हम color bond भी कहते हैं, यह latin word clavicular से निकला है, ज होती है, और यह जो clavicle bond है, यह sternum, और यह scapula जिसको shoulder bond कहते हैं, उसके दर्म्यान में बढ़ी है horizontally across the root of neck, अगर इसकी shape को देखें, तो यह जो हमारे पास clavicle bond है, यह S shaped होती है, यानि S जो alphabet होता है, उस जैसी होती है, और यह example करती है, एक large old style key को, तो यहाँ से अगर shaped है, तो यह हमारे पास किया है, clavicle की shape, next, इसकी अगर significance को देखें, तो clavicle form a light throat that connects the upper limb to move freely from the trunk, it is the first one to begin ossification, अब हमारे पास यह जो clavicle bonus का क्या फाइदा होगा, यह connect करेगा, अपर लिम यानि यह जो हमारे बाजू है, इसको connect करता है, trunk के साथ, यह हमारे पास यह sternum के साथ connect करता है, और इसका फाइदा यह होगा, upper limbs freely move कर सकेंगे, body से away और जिस तरह में की movement होगी, तो वो clavicle की वादा से यह possible होगा, और यह पहली bone है, जो ossify होती है, यानि बाकी bones के निसमें सब से पहली bone जो ossify body में होती है, उसको कहते हैं, वो clavicle bone है, clavicle is subcutaneous, यानि skin के नीच external extremity, अब यहाँ पर हमने पढ़ा था कि दो extremities होती है, external extremity होगी, एक acromial extremity होगी, इसके नाम से पता चल रहा है, external extremity, extremity कहते हैं किसी उभार को, तो external extremity वो वाला उभार होगा, जो sternum के साथ attach करेगा clavicle को, और acromial extremity, अगर हमें याद हो, scapula की bone में होता है, एक acromial process, त के साथ attach होगी, scapula के, अब यहाँ से अगर देखें, तो sternum extremity ज़रा थीक होती है, और acromial extremity ज़रा flat होती है, sternum वाली साइट पर होती है, sternum हमारे पास body की midline होती है, तो यह sternum extremity है, यह medial होगा, और जबके extromial extremity होगा, लेटर होगा, और इसे तरह यह proximal भी होगा, sternum extremity क्योंकि यह point of attachment के करीब होगा, जबके acromial extremity जोगा, point of attachment के दूर होगा, तो इस वज़रा से यह distal होगा, और इसको बारी अभी देखते हम, the sternum extremity is blunt, यह unsharped है, इतनी sharp नहीं है, लेकिन thick है, और यह proximal है, यह point of attachment के करीब है, medial है, यह मारे बास midline के करीब है, और यह close का end है, यह clavicle का end है, यहां से यह देखा तो end egg, और यहां से देखें तो यह thick भी है, it articulates with a clavicular notch of sternum through a compound synovial joint containing an articular disc, तीक है, यहां से हमारे पास sternum के साथ attached है, यहां से अगर देखें, यह हमारे पास maneuverium दिखाया है, sternum का एक part होता है, बाड़ी से उपर वाला एक part होता है, sternum क के उपर, जिसको कहते है, manubrium, और इसको पर हमारे पास एक notch होती है, जिसको कहते है, clavicular notch, और वहां पर यहां पर और उसने clavicle के इस end के साथ synovial joint बनाया हुए, यानि हमारे पास clavicle bone का जो external extremity है, उसने manubrium के clavicular notch के साथ, एक joint बनाया है, synovial joint, इसके रिद्गित क्या हो होती है, तो यहां से अगर हम देखें, यह हमारे पास sternal का extremity है, यह हमारे पास manubrium दिखाया है, और उसके पर यह notch दिखाई है, जिसको कहते है, clavicular facet, जो कि इस side से नज़र आ रहा है, हमारे पास clavicular notch, sternum के उपर होती है, clavicular notch, और यहां पर आके clavicle का end attach होता है, कौन से end attach होता है, sternal extremity वाला end attach होता है, इसी तरह दूसरी extremity जो है, acromial extremity है, acromial extremity क्या होती है, flat होती है, और यह distal होती है, यह नि point of attachment के दूर होती है, और lateral होती है, क्योंकि midline से दूर है, it articulates with, अब हमारे बस ही है, acromial process of scapula के साथ attach हुई होती है, यहां से देखें, तो यह मेडियल पार्ट है, यह sternal extremity था, अब यह जो lateral है, यह कौन सी है, acromial extremity, और यह किसके साथ attach होगी, यह scapula bone दिखाई है, scapula bone का हमारे पास यह acromial process है, यहां आके attach होई है, clavicle का acromial extremity, जो के lateral end है, तो यहां से अगर दूबार देखें, तो यह हमारे पास acromial extremity है, जो क से अगरे, scapula के acromial process के साथ attach है, तो यह बहुत ही है, कि हमारे पास दो extremities है, दो उभार है, दोनों end की तरफ, एक होगा medial end और एक होगा lateral end, medial end की तरफ जो उभार होता है, उसको कहते है, sternal extremity, क्योंकि वो sternum के साथ attach होता है, जो हमारे पास acromial extremity होगा, जो के lateral end पे तो इसके साथ attach है, इसले इसको कहते है, acromial extremity, ठीक है, और यह बहुत असान है, फिर हमारे पास आदेता है, conoid tubercle, एक tubercle है, kono का word Greek word है, जिसका मतलब होता है, pine cone, small rough and elevation है, यानि उभार है, inferior surface पे, near the acromial end, अब जहां पे हमारे पास एक्रामियन end है, यह देखे हैं, यह यह पार होता है, superior, और यह होती है, inferior surface, यानि नीचे वाली surface को कहते है, inferior surface, तो clavical bone की inferior surface, के उपर एक tubercle होगा, एक भार होगा, जिसको कहते है, conoid tubercle, यह small सा, छोटा सा भार है, और यह वो, acromial end के करीब होगा, यानि जहां पे हमारे पास, acromial bone के साथ यह attach होगी, clavical, उसके करीब होगा, conoid tubercle, significance आप देखें, conoid tubercle की, तो यह हमारे पास क्या provide करता है, conoid tubercle जो है, serve as attachment area for conoid ligament, जो के part है, coreco-clavicular ligament का, attachment area जो है, हमारे पास provide करता है, conoid ligament को, तो यहां से इसका फाइदा यह होगा इस प्रोसेस के साथ क्लेविकल के इस टुबरकल के साथ आके हमार पास क्लेविकल के साथ होगा कि यह जो हमारे पास konoid tubercle है यहाँ यह प्रवाइट करेगा attachment area konoid ligament को और konoid ligament जो है वो korakoclavicular ligament का पार्ट है और korakoclavicular ligament जो है दो ligament उसमें आ जाते हैं trapezoid ligament और konoid ligament यहाँ सब्सक्राइब दिखाएगी है यह attachment दिखाएगी है यह हमारे पास tubercle दिखाएगा है konoid tubercle जो के acromion end के करीब है फिर हमारे पास अगर देखें कौन से muscles यहाँ पर आक अटेच होते हैं the most important muscles attached to the clavicle clavicle के साथ जो muscles आक अटेच होते हैं वो हमारे पास deltoid muscle है trapezius है sternocledo mastoid muscle है pectoralis major है और sternohydroid muscle है तो यहाँ से अगर देखें तो यह हमारे पास दिखाएगा है pectoralis major muscle जो के आक अटेच है clavicle bone के साथ यह हमारे पास सबसे important muscle दिखाएगा है sternocledo mastoid muscle trapezius muscle भी इसके साथ अटेच है और यहाँ पर बाजू पर यहाँ पर होकर deltoid muscle तो वो भी यहाँ पर अटेच होगा आके clavicle के साथ next हमारे पास clinical notes है clavicle के तो clavicle fracture भी हो सकता है unfortunately बदकिस्मती से यह वह वाली बहन है जो easily exposed हो जाती है trauma को यानि injury इसको सबसे जल्दी हो जाती है क्योंकि इसकी position इस तरह की होती है it is most commonly fracture bone in the body इसकी causes क्या होंगे यहां दो shoulder पर आपके बल गिर गये है तब आपको यह fracture हो सकता है यह outstretched hand इसका दो causes है तो यहां से देखी fracture दिखाव है clavicle bone का और इस सबसे easily बादब fracture लो जाती है bone है potential sides को होती है यानि कौन कौन से ऐसी sides होती है जो के fracture होने के chances जएदा होते है तो यह जो potential sides दिखाए ही है यह वाली sides जएदा fracture हो सकती है ज़्यादा chances होते है इनके fracture होने के result क्या होगा यानि इसका fracture अगर हो गया clavicle fracture हो गया तो फिर होगा मार पास the force is transmitted along the clavicle which breaks at its weakest point यानि कोई भी अगर धर्का लगा तो आपकी clavicle bone fracture हो गई है तो वो अपने weakest point पर तूटेगी और वो weakest point का होगा junction of middle and outer third यह हमार पास इस point से fracture हो सकती है इनको कहते है weak points पिर हमार पास इस तरह दिखाए है mechanism of injury आप गिर गयो हो है shoulder पे तो इस तरह जो है injury हो सकती है clavicle bone को after the fracture lateral fragment is depressed by the weight of arm अगर fracture हो गया उसके बाद जो हमार पास lateral fragment है वो depressed हो जाएगा arm के weight के साथ and pulled medially और वो medially pull हो जाएगा forward by the strong adductor muscle of the shoulder joint especially pectoralis major muscle यानि यह हमार पास lateral fragment जो होगा वो depressed हो जाएगा और हमार पास यहां से गर देखें तो यह हमार पास दिखाया है pectoralis major muscle pectoralis major muscle जो के एड़क्टर muscle है strong adductor muscle है shoulder joint का pectoralis major muscle और हमार पास arm के weight के वड़ा से यह जो lateral fragment होगा यानि जो lateral fragment होता है यह हमार पास medially pull हो जाएगा यानि यह fracture होने के वड़ा से forward हो जाएगा by the adductor muscle spectralis muscle की weight की वज़ा से और arm के बाजू की weight की वज़ा से और जो medial end होगा वो tilt हो जाएगा upward by the sternocleidomoistoid muscle अब यहां पर दूसरा जो मसल है कौन सा है sternocleidomoistoid muscle इसके weight की वज़ा से हमार पास medial end होगा जो point of attachment के करीब होता है वो forward यानि उपर की तरफ जो है खिसक जाएगा यानि उपर की तरफ उसको धखा लगेगा tilt हो जाएगा the medial end is tilted upward by the sternocleidomoistoid muscle the close अच्छे यहां से देखेंगे तो यह हमार पास sternocleidomoistoid muscle दिखाएगा है इसके यहां पे weight की वज़ा से जो है यह उपर को fracture के बाद यह उपर को चला जाएगा lifted upward अब हमार पास यहां पे एक nerve गज़र ही होती है supra clavicular nerve तो clavicle का उसके साथ बहुत important relation है close relationship है supra clavicular nerve का clavicle के साथ और इसके वरा से यहां पे अगर हमार पास clavicle fracture होगी तो यहां पे क्या हो जागा क्यालस formation का हमें पता है कि जाब बॉन तूट यहां पे क्यालस बनता है after fracture of bone this may cause persistent pain over side of neck तो इसके रहा से आपको neck की side पे pain होगा यहां से बहुत से structures गोज़र रहे होते हैं clavicle compression of brachial plexus subclavicular artery and subclavicular vein the interval between the clavicle and first is in some patient may become narrowed and thus is responsible for the compression of nerves and blood vessels यानि वो यह कह रहे है यहां से यह दिखाई हुए supraclavicular nerve तो यहां से अगर यह हमारे पास fracture होगी bone तो यहां पे callous formation हो जाएगी और यह close relationship होता है clavicle का supraclavicular nerve के साथ यह supraclavicular nerve दिखाई हुए तो यहां पे यह जो last बात लिखी हुए के compression हो जाएगी किसकी brachial plexus की subclavicular artery की क्यों हो गई है जब हमारे पास first rib के दर्मियान में और clavicle के दर्मियान में जो muscles हैं यह compress हो जाएगे तो यहां पे जो structures यहां से गुजर रहे हैं कौन कौन से structures गुजर रहे हैं subclavicular artery यहां से गुजर रही है subclavicular vein यहां से गुजर रही है red color की artery और blue color की vein है और यहां पे brachial plexus जो है यह जो yellow color से दिखाया है तो अगर यहां पे muscles compress हो जाएगे तो यहां से जो structures हैं इनकी भी compression हो जाएगी यानि brachial plexus subclavicular artery और subclavian vein की compression हो जाएगी तब जब हमारे पास ribs के दर्मियान first rib के दर्मियान में और clavicle के दर्मियान का muscle compress हो जाएगा तो यह हमारे बस clavicle bond दिखाई है यह इसका लेटल बागी पार्ट होता है और जबके यह जो दूर से बाकी पार्ट होता है इसको कहते हैं तो यहां तक हमारे पास clavicle bond complete हो जाती है next video में इंशाला हम shoulder bone को पोड़ेंगे